नमस्कार मैं हूँ आपके साथ करन खुराना और आप देख रहे हैं निउस ब्रोडकास्ट 24 हमेशा खेलों में आगे रहने वाली हरियाना की बेटी ने एक बार फिर परदेश का नाम रोशन कर दिया है दरसल गुरुगराम के गाव सीलोखरा की रहने वाली सोनाली शर्मा ने बोपाल में हुई ओल इंडिया घुड सवारी प्रत्योगीता में स्वन पदक हासिल कर लिया है बोपाल में हुई ओल इंडिया घुट सवारी प्रितोगीता में senior category में 200 से जादा खिलाडियों ने भाग लिया था जिसमें सोनाली शर्मा ने अपना बहतर परजशन करते हुए सबी प्रती भागियों को मात देते हुए स्वन पदा खासिल किया कॉंपिटिशन ओविसली टाफ होता है कि नाशनल लेवल हर जगह से हर स्टेट से लोग आते हैं और लेकिन महनत और हाड़ वर्क सबकुछ दूब बना देता है जैसे मेरे पापा कहते है कि महनत करोगे तो फल मिलेगा उसके आगे सबकुछ दूब आप नो साल हो चुकिया इसमें और कंटीनिसली में टू यहर से मैंने इसमें मैंने वहनत करी है सुबा वेन अपना स्कीटूल बनाया हुआ है सुबा पांच बजे उटके मैं राइडिंग जाती हूं वापस दस बजे घर आती हूं शाम को फिर मैं राइडिंग के लिए जा को अबी कॉंपेटिशन करेंगे और मेनत करेंगे में को लगता है कि हर स्टेक में आपको चुछ नया सीखते हो मैंने इसमें काफी चीज़ा सीखी है जो कि मेरे को लगते हैं कहा कहा इंब रूफ करना है तो उस ही को ध्यान में रखते हूए मैं आगे परूंगी और नहीं ये चीज़े सीखूंगी ताकि मैं अच्छा और कर सकूँ में को फैमिली में बहुत अच्छे से सपोर्ट किया है हमेशा उनना में को यह सिखाया कि मेहनत से कभी मत भागो हर चीज में मेहनत कर और यह नहीं कहती कि सेब आप खेल खूद में को रहो में को अक्याडमिक लिए दोनों चीज़ को हमेशा बैलेंस कर रहा चाहिए आप बैलेंस करके आगे भीड़ो और फैमिली बहुत अच्छे सपोर्ट करती है जो कि बहुत ज़ादा इंपॉर्टन्ट रोल प्ले करता है आपके लिए अगर फैमिली आपकी सपोर्ट ने करे तो आप आगे नहीं तो ये आपने हरियाना का नाम रोशन करने वाली सपोर्ट को सुना अब आपको सुनाली की बहन का बयान सुनाते है जिसमें वो अपनी बहन की इस उपलब्दी पर फकर महसूस कर रही है तो हर एक स्पोर्ट्स परसन को शुरुआत जर्नी से इतना जाधा एंकरेज करना चाहिए कि वो मेडल से जाधा उसकी जो प्राक्टेस है उसकी जो मैनत जो कर रहा है उसको एंकरेज किया जाए इस से जाधा happiness और जो proud moment है वो मैंने नहीं फील किया I was in tears when I got to know that मतलब पहले तो qualification इतना happiness थी हमारे लिए क्योंकि इतनी injuries के बाद एक महीने पहले इसको इतनी heavily injured थी और उसके बाद गोल लाना that is not easy at that too at national level we are very happy the family is very happy Sonali की बहन के साथ साथ पूरा देशाथ Sonali की इस उपलबदी पर खुश होगा फिलाल हमारी टीम की तरफ से भी Sonali को उनके उजवल भविशे की हार्दी शुपकामनाएं उमीद है उनसे हरियाना की कई और लड़किया भी प्रेरित होकर देश का नाम रोशन करेगी फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे News Broadcast 24